आज शाम के अध्यान के लिए रूमियों की पत्री और उसका आठ्वा अध्याय खोल लें रूमियों की पत्री आठ्वा अध्याय आप मैसे जो पहली बार ये सुन रहे हैं आप पूछेंगे कि रूमियों की पत्री ये क्या नाम है कैसा नाम है भे आज से 2000 सल पहले आज के न में देर हुई तो आज से 5000 साल बाद नहीं चुलेंगे तो आज से 2000 साल पहले रोम नाम की जगह पर जो लोग थे उनको एक आठ्वा अतियाए रोम नाम की जगह पर लोगों के लिए लिखा गया था बहुत लंबा पत्र था लंबे पत्र को अपन हिंदी में पत्री बोलते हैं रोमियों की पत्री उसके 21 इतियाए को हम देखेंगे पिछले हफते अपन ने 7 इतियाए से अतियाए था और 7 इतियाए में हमने जो मुक्ठी बात देखी थी वो बात ये थी कि जब एक येक्ति प्रभू ईश्व को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहिण करता है तब प्रदान करते हैं लेकिन जब ये मुक्ति और ये नया सुभाव उसको प्रदान कर दिया जाता है तो उसका ये नश्वर शरीर बदल नहीं दिया जाता प्रभू उसको इसी नश्वर शरीर में रखते हैं क्यों रखते हैं इसके पीछे प्रभू का अपना कारण है और मनिश् इस शरीर में जो पाप स्वभाव है वो भी इस शरीर में रहेगा इसका मतलब यह हुआ कि प्रभु ईशु का जो सच्चा अनियाई है जिसने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन करके नया जीवन पाया है वो इस शरीर में दो स्वभाव के साथ जी रहा है आप कहेंगे दो स्वभाव जी हां एक नया स्वभाव जो प्रभू ने उसको दिया है और एक पुराना स्वभाव जिसको लेकर उसने जन्म लिया है इन दोनों स्वभावों के बीच में संगर्श होता है क्या बिलकुल होता है इसका उदाहरण मैंने पिछले हफ़ते आपको बताया था कि जिस यक्ति ने भी जीवन में धूम्रपान छोड़ा है या मद्यपान छोड़ा है वो इस बात को जानता है कि छोडने के बाद कितने महीनों तक कितने सालों तक इन दोनों चीजों के बीच में संगर्श होता रहता है इसी तरह से जिसने भी प्रभु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रेंड किया है उसके जीवन में पुराना जो स्वभाव है और नया स्वभाव है इनके बीच में संगर्श चलता है ये हमने साथवे अध्याय में देखा आठवे अध्याय में हम बहुत ही महतवपूर्ण प्रैक्टिकल बातें देखते हैं आठवे अध्याय का पहला पद इस तरह से कहता है अब जो प्रभु येशु में है उन पर दंड की आग्या नहीं इसका क्या मतलब है इसका मतलब ये है कि मनिश जिसने इस पृत्वी पर एक पापी के रूप में जन्म लिया वो मनिश जब इस बात को समझ जाता है कि मैं पापी हूँ और जब इस बात को समझ जाता है कि प्रभु येशु इस संसार में पापियों को मुक्ती प्रदान करने के लिए आये थे किसी नए धर्म को चालू करने के लिए नहीं उनका लट्षी ये नहीं था कि आ जाओ मैं एक नए धर्म चालू करने इसमें भरती हो जाओ नो प्रभु के इस संसार में आने का लट्षी था मेरे प्रिये बच्चे तुम मेरी सृष्टी हो तुम इस नश्वर शरूर में पाप के साथ संगर्ष कर रहे हो पाप से भरा जीवन बिता रहे हो पाप की सजा है मृत्यू तुम सदा सरवदा के लिए मृत्यू में चले जाओ ये मैं नहीं चाहता और इस कारेंड मैं तुमारे लिए अपना जीवन अर्पित करने के लिए संसार में आया हूँ जिससे की सूली पर मेरे बलिदान के द्वारा तुम एक नया जीवन पासको ये आठ्वा ध्याए आरंब में जो श्लोक है या जो पद है वो इस बात को याद दिलाता है कि जो प्रभु ईश्यू में है उन पर दंड की आगया नहीं इसका क्या मतलब है जिस व्यक्ति ने भी इस बात को पहचाना है कि मैं एक पापी हूँ और जिस व्यक्ति में भी इस पहचाना है कि मैं अपने पाप का इलाज स्वयम नहीं कर सकता मैं पाप का हल स्वयम नहीं कर सकता वो व्यक्ति जब इस बात को समझ जाता है कि संसार के स्रिष्टा स्वयम प्रभू मनिश की रूप में जब इस संसार में आये तो उनके पधारने का एक मात रिलेट्शिय मुझे और आपको पाप की सजा से चुटका कर एक नया जीवन देना है और जब अब इस बात को पहचान कर प्रभू के चर्णू के पास जाकर जब प्रभू से कहते हैं कि प्रभू ये बात मैं अच्छी तरह से मेरी आँखे खुल गई है मैं अच्छे तरह से समझ गया हूँ कि मैं पापी हूँ मैं इस बाद को समझ गया हूँ कि मैं अपने स्वयम के प्रयत्नों से अपने कर्मों से अपना उधार अपनी मुक्ती नहीं कर सकता और इसलिए प्रभू आपने सूली पर जो बलिदान दिया है मेरे लिए, उसके द्वारा मुझे मुझे प्रदान कीजिए, तब मुझे और आपको वो नए जीवन या वो मुझे मिलती है। इसके बारे में मैंने कई बार आपको बताया था कि आजसे बहुत साल पहले, जब मेरे पिताजी ने मुझे एी बात बताई कि मेरे बेटे, तुमने इस संसार में जन्व लिया है, इस कारेंऑ तुम पापी हो। और ये जो बाते मैंने आपको बताई ये जब सारी बाते जब मुझे उन्हाने बताई तो उनके सामने गुटने टेक कर मैंने प्रभो से याचना की कि प्रभू मैं समझ गया हूँ कि मैं पापी हूँ, मैं ये भी समझ गया हूँ कि आपने मेरे लिए सूली पर अपने जीवन दिया है, मुझे मेरे पापों से छमा कीजिए मैं प्रबो को मुक्ति दाता के रूप मैं ग्रहन करता हूँ, मुझे मुक्ति या उधार प्रदान कीजिए, उस समय मेरे जीवन में एक नई खुशी आई, एक नई आशा आई मुझे नया जीवन मिल गया ये नया जीवन या इस नई जीवन का अनुभव यहां बैठे हुए बहुत सारे भाईयों ने और बहुत सारी बहनों ने किया है आज यदि सभा में ऐसा कोई व्यक्ति है जिसने इस नई जीवन के बारे में नहीं जाना है या जिस नई जीवन के बारे में सुनने के बाद भी इस नई जीवन को प्राप्त नहीं किया है तो उस व्यक्ति से मेरी आचना है, उस व्यक्ति से मेरा अनुरोध है, मेरी विंती है कि मेरे प्री भाई, मेरी प्री बहन आपको इस सभा में लाने के पीछे हमारे दो उद्देश हैं पहला उद्देश यह है कि प्रभु ईशु के द्वारा ये मुक्ति जो आपको प्रदान की जाती है उस मुक्ति को आप प्राप्त करें दूसरा उद्देश यह है कि उस मुक्ति को प्राप्त करने के बाद आप प्रभू की इच्छा के अनुसार जीवन बिताएं जिससे कि प्रभू की इच्छा के अनुसार जीवन बिताने के द्वारा आप दिन प्रति दिन प्रभू के निकट प्रभू के पास जा सके प्रभू और फाइनली पूर्ण रूप से प्रभू की इच्छा के समान या इच्छा के अनुसार जीवन बिता सके हाँ एक परेशानी जरूर होती है हमारे अंदर जो पुरेना स्वभाव है वो लगाता और हमको प्रभु से दूर खीचता है ये जीवन भर का संगर्ष है लेकिन ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूँ मनिश के जीवन की एक विशेश बात है जिस छेत्र में भी वो उन्नत लेवल पर जाना चाहता है वहाँ संगर्ष होता है यदि विद्यार्थी अच्छे नंबरों से पास होना चाहता है तो उसको जीवन भर पड़ाई लिखाई के साथ संगर्ष करना पड़ेगा उसके बिने नंबर थोड़ी आएंगे आत्मिक जीवन भी ऐसा है प्रभू ने हमको जानकर इस संसार में रखा है जिससे कि पाप के साथ दिन प्रति दिन संगर्ष करके हम पाप से भरे हुए जीवन को छोड़ कर धर्म से भरे हुए जीवन की तरफ जा सके अंतर ये है कि प्रभू ने अपनी स्वयम की आत्मा पवित्र आत्मा को हमें दिया है जो इन बातों में हमारी मदब करते हैं अच्छा अब जब इस तरह से हम जीवन बिताना शुरू करते हैं तब हमारे जीवन में क्या होता है इसके बारे में एक दो बातें बताकर मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ मैं चुकि ये संदेश बहुत सालों से लोगों को सुनाता आ रहा हूँ तो कई बार लोग मेरे पास आके कहते हैं कि शास्त्री सर एक बड़ी विकट समस्या है समस्या क्या है? पुरिश कहता है कि देखिए सर आज से तीन मेहने पहले मैं प्रभु येशु का अनियाई हुआ प्रभु के द्वारा मैंने मुक्ति पाई तब से मेरे सोचने का तरीका बदल गया है मेरी बोली बदल गई है मेरे करम बदल गए है लेकिन अब घर में शांती नहीं है तो जब मैं उससे पूछता हूँ कि मेरे छोटे भाई, मेरे पुत्र, मेरी बहन पुत्री, क्या हुआ? जरा विस्तार से बताओ तो सही तो जवाब आता है कि सर या बड़े भाई प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन करने से पहले मैं शराबी था कबाबी था, लुच्चा था गाली गलोच करता था घर आके रोज शांग को पत्नी के साथ मार पीट करता था लेकिन आज से तीन साल पहले, तीन महीने पहले जब मैंने प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया तो मेरी बोली बदल गई जहां मैं मूँ खुलते ही गाली देता था, उस मूँ से अच्छी बाते निकलने लगी मेरे कर्म बदल गए मैं अच्छे दोस्तों के साथ उठने बैटने लगा घर पे जो मारपीट करता था वो बंद कर दी मैंने मद्धिपान बंद कर दिया धोमरपान बंद कर दिया और सर या बड़े भाई अब परेशनी क्या है कि हमारी पतनी खुश नहीं है जब तक हम मद्धिपान करते थे घर पे आके जमके मारपीट करते थे गाली गलोच करते थे तब तो वो कुछ नहीं बोलती थी अब मैंने सब छोड़ दिया है तो वहाँ गाली गलोच चालू हो गया है कि तुम ने ये किस व्यक्ति के अनियाई हो गया तुमारा जीवन बदल गया क्या हो गया मेरे जीवन में शांती नहीं है बहने आकर इसी तरह से शिकायत करती है कि शास्त्री सर या बड़े भाईया आज से कुछ साल पहले मेरा जीवन ऐसा था कि कम से कम चार गाली बोले बिना मैं पती से सीधे मूँ बात नहीं करती थी और यदि वो रोटी बनने को बोलता था तो मैं जली कटी रोटी उसके सामने रख देती थी नमक जबरदस्ती सबजी में एक्स्ट्रा डाल के देती थी वो घुछ बोल नहीं पाता था आज से तीन महिने पहले जब से मैंने प्रभु ईशू को अपना मुक्ति दाता माना है जब से मैं प्रभु की अनियाई हो गई हूँ तब से गाले गलोच मैंने बंद कर दी है पती के साथ इज़त से पेश आती हूँ बच्चों के साथ प्यार से पेश आती हूँ एक चपाती चाहिए से पूछ लेती हूं कि नमक सही है क्या उसके बाद अच्छी सब्जी अपने पती के सामने परोस्ती हूं मैं बदल गी हूं तो आप वो गाली गलोच करते हैं जब मैं गाली गलोच करती थी तो वो चुक्चा बैठे रहते था अब मैं सुधर गई तो उन्होंने गाली गलोच चालो कर दिया है ऐसा होता है कि आप पूछेंगे जी हां ऐसा होता है कई परिवारों में ऐसा होता है अब सवाल यह है कि जब एक व्यक्ति अपने सब प्रकार के कुकर में छोड़ कर बुरे कर में छोड़ कर जब सब प्रकार की हिंसा को छोड़ कर जब मारपीट को छोड़कर मद्यपान को छोड़कर धूमरपान को छोड़कर जब वो व्यक्ति प्रभूई ईशु का नियाई हो जाता है तो ये मुसीबतें क्यों? इसके पीछे दो कारण है पहला कारण हमने पिछले अध्याई में देखा हर व्यक्ति के अंदर पाप का सुभाव है और जब एक व्यक्ति सुधर जाता है जब एक व्यक्ति प्रभूई ईशु का अनियाई हो जाता है तो दूसरे व्यक्ति अब उसका स्वयम का पाप का सुभ उसको परेशायन करता है दूसरे व्यक्ति जिसने प्रभू को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहंड नहीं किया या तो आपकी पत्नी या आपका पती उसके अंदर जो पाप का स्वभाव है वो भी सर उठा लेता है कि अच्छा ये भक्त मैं उसको दबा के ही रोंगा मैं उसक इसरे के अन्याए से होकर क्यों गुजरने ये तो सरासर अन्याए हैं सरासर अन्याए है कि जब तक हम मारपीट करते थे लुच्चे थे तब तक तो घर पे कोई बोलता नहीं था और अब हम सीधे साधे संद्ध हो गए तो हमारे साथ घर में ऐसा बुरा विवहार हो रहा है क्यों हो रहा है, इसके तीछे कारण है, वो कारण हम इस अध्या के 28 पद में पढ़ते हैं और प्रभु ये इश्व का जो भी एनियाई है, उसको ये 28 पद जिरूर याद कर लेना चाहिए यहां हम देखते हैं, हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से, मतलब प्रभु से प्रेम करते हैं, उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई उत्पन करती है क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि आपके जीवन में जिस बात को भी आने के लिए प्रभु ने अनुमती दी है, याद रखें, प्रभु की अनुमती के बिना मेरे आपके जीवन में पत्ता भी नहीं हिल सकता प्रभू की आनमती से आपके जीवन में जो कुछ हुआ है वो प्रभू का वचन कहता है ये सारी बातें मिलकर भलाई उत्पन करते हैं इसका मतलब ये है कि जिस व्यक्ति ने भी प्रभु येशु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रेंट हिया है अब उसके जीवन में बहुत सारे परिवर्तन की जरूरत है और यदि बहुत सारे परिवर्तन की जरूरत है तो उस व्यक्ति के जीवन में प्रभु जो बाते भेज वो एक प्रकार का मिक्स्चर है। उसमें मसाला भी होगा, नमक भी होगा, मिर्च भी होगा, बेसन भी होगा, तेल भी होगा, सब कुछ होगा। जब ये मिक्स्चर आता है तब उसका रिजल्ट अच्छा होता है। और उसके साथ-साथ थोड़े से टाइल्स जो तूट गए थे उसको बदलना था थोड़ी सी और जगह पे टाइल्स डालना था तो शुरू से सुबह से लेकर शाम तक आवाज के कारण बड़ी बुरिस्तिती होती थी जब वो बिजली के आरे से टाइल्स को काटता था तो ऐस दर्दना कवाज होती थी कि कुछ पूछिये मत अच्छा लेकिन एक बात बताएं अंत में क्या हुआ अंत में हमारे घर को आके देखें तो आकर शोक हो गया जहां टूटा हुआ टैल था वहां नया टैल आ गया जहां मिट्टी थी वहां भर दिया गया उसके उपर भी टैल डाल दिया बरसात में भी अब आप चल सकते हैं वरना बरसात में बड़ी परेशानी होती थी चपल बदलो बाहर वाला चपल पहना आप आराम से चल सकते हैं देखने में सुन्दर हो गया देखने में आकरशित हो गया ये बात मैं याद दिलना है काटा गया पीटा गया शेप दिया गया जब मैंने उससे पूछा कि भाईया ये तुम काट पीट जो कर रहे हो ये ज़रा दिखाओ तो बोला कि शास्तरी सर समल के हाथ लगाना धार बहुत है इतना ही नहीं इसकी सहायता से जब कड़ी चीज को का तुकड़े लगे हुए हैं जिसकी सहायता से उसको घिसा जाए तो देखिए एक सुन्दर आकरशक अच्छी चीज को प्रड्यूस करने के लिए उसको काटना पड़ता है उसको पीटना पड़ता है उसको शेप देना पड़ता है थोड़े से लोहे का काम भी हुआ था और लोहे का काम जब हो रहा था तो जो कारी क्質 काम कर रहा था उससे मैंने का कि भाई यू य दिखा आओ तो दिखाया मैंने का रहे ये तो फाइबर मालूम पड़ता है वो बोले सर यल द forehead ακर बाजी में हात है उसके उपर ये देखने में फाइबर मालूम पड़ता है लेकिन इसके अंदर भी डाइमंड के छोटे-छोटे टुकडे हैं, जो उसके सामने जो कुछ आता उसको घिसके चिकना करके उसको पॉलिश कर देता है। तो याद रखें, जो चीज अपने आप में देखने में सामन्य है, जो रफ है, उसको एक आकरती देने के लिए, उसको चिकना करने के लिए, उसको पॉलिश करने के लिए दर्द उसको देना पड़ता है। लोहे का टुकड़ा जीवित नहीं होता है, टैल जीवित नहीं होता, अब यदि वो जीवित होता तो आप हात लगाने जाते हो, टुकड़ा भग जाता आपके सामने से, टैल ये जबर्दस्ती है, आप उसको काटते हैं, वो जिन्दा होता तो चिलाता वहां पे कि बचाओ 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 जिंदा मुझे काट रहे हैं ये एक उदाहरन है इस बात का कि जो भी सामनी चीज़े हैं उसको लेकर एक उत्तम शेप देने के लिए एक उत्तम या सरवोतम अंति रूप देने के लिए काट पीट और रगड़ाई होती है इसी तरह से मैं और आप जो इस पाप में शरीर में जन्मे हैं जिनका जीवन पूरी तरह से पाप से भरा हुआ है उनको जब प्रभु ईशु के द्वारा एक नया जीवन दे दिया जाता है तो उस नये जीवन को फिर एक नया रूप देना जरूरी है इन दोनों में अंतर समझना जरूरी है मुझे और आपको प्रभु ईशु के द्वारा एक नया जीवन मिल चुका है लेकिन एक नया रूप नया रूप धीरे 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 आता है उसके लिए प्रक्रिया होती है उस प्रक्रिया मैंसे होकर हमको गुजरना पड़ता है और जब प्रभु हमको उस प्रक्रिया में से होकर गुजरते हैं, तब जो कुछ भी देखते हैं, वो हमारे मन में बहुत सारे प्रश्न लाता है, ये प्रभु, जब मैं कुकरमी था, नालैक था, तब तो सब मुझ से दूर रहते थे, और अब मैं भक्त हो गया हूँ, गर्पे चड़े आते हैं, इतने ही नहीं, मुझे शांती नहीं देते हैं, मैं प्रार्थन करने बैठता हूँ, तो पतनी घर पे भयानक, नाटक शुरू कर देती हैं, बरतन पटके जा रहे हैं, और कुर्सी खड़़़ाई जा रही है, मेच पे लात मायरी जा रही है, क्यो हे प्रभू पत्नी कहती है कि हे प्रभू जब मैं चार गाली के साथ जली भुनी रोटी अपने पती को परोसती थी तब तो चुचा बैठके बिलकल गउ के समान बैठके वो खाना खा लेते थे अब मैं अच्छा अच्छी रोटी परोसने लगी हूँ घी चुपड़ी हुए अच्छा खाना जिसमें नमक, मुर्च, मसाला सब बैलंस्ट है, संतुलित है, अब पती गाली गलोच कर रहे हैं। ये क्या कारण है प्रभू, कारण क्या है मैं बताऊं। प्रभू, जिस तरह से एक मिस्ट्री, एक मिस्ट्री एक कलाकार भी होता है, ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूं। मिस्ट्री किसी चीज को लेकर उसको एक फाइनल आकरती देता है, तो इस आकरती देने के करण एक मिस्ट्री एक कलाकार भी है। इस विश्व का जो सबसे जो रचेजिता है वो धीरे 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 हमको नया जीवन देने के बाद हमें जो बन जाना चाहिए उस ओर हमको ले जा रहे हैं और उस ओर हमको ले जाने के लिए काटना जरूरी है, पीटना जरूरी है, मोडना जरूरी है, रगडना जरूरी है, साथ कुछ करना पड़ता है एक बात बताएं, हथोड़े चैनी के बिना सुन्दर पत्थर का घर बना सकते हैं क्या? नहीं बना सकते हथोड़े चैनी के बिना एक पत्थर को लेकर एक कलाकार एक सर्वुतम मूर्ती बना सकता है क्या? नहीं बना सकता है आरी और काटने की अन्नी चीज़ों से काटे पीटे बिना लकडी का कोई आकरशक लकडी की वस्तु बन सकती है क्या नहीं बन सकती है जीवन में जो भी आकरशक है जो भी एक आकरशक रूप की और जा रहा है उसके पीछे नाकेवल बड़ी मेहनत है बहुत बड़ा दर्द भी है इसका सर्वोत्व मुदाहरन जो मैं कई बार संदेश में दे चुका हूँ आप लोगों ने देखा होगा केरल में कई घरों में जाते हैं तो कई अमीर लोगों के घर में आप जाएं तो जैसे ही आप उनके घर में प्रवेश करते हैं लेफ्ट सेड राइट सेड में गोल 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 पत्थर पड़े रहते हैं देखने में बहुत आकरशित बहुत ही आकरशक होते हैं ये बोरियां भर भर के बीची जाती है और जिसके पास पैसा है वो लाके अपने घर के सामने डालता है जिससे कि घर का आकरशन बढ़ जाए ये गोल गोल पत्थर ये कहां से आते हैं ये फैक्टरिया में बनाए जा जी नहीं, इनको नदियों और समुद्र से बटो रहा जाता है, अच्छा तो नदियों और समुद्र में ये अपने अब बन जाते हैं कि जी नहीं, इसके पीछे एक कहानी है, कहानी क्या है, अच्छा हर तरह की नदी में ये होते हैं कि नहीं होते हैं, ये सिर्फ उस प्रकार क नदियों में मिलते हैं जो नदियां परवतों से निकल कर आती हैं परवतों से निकलने वाली नदी में चिकने पत्थर क्यों होते हैं इसलिए कि परवतों से जब नदी निकलती है तो गर्मी के दिनों में परवत का जो पत्थर है वो एकदम गरल होके जब तप जाता है और ब आगली बरसात में चटके हुए ये टुकडे पानी में बहने लगते हैं पत्थर को तोड़ कर तोड़ा हुआ टुकड़ा आपने से किसी ने देखा है क्या अपन सब ने देखा है उत्तर भारत में तो पत्थर का काम बहुत होता है मकाना में पत्थर बहुत लगता है पत्थर को जब हतोड़े से या चैनी से काट कर तोड़ दिया जाता है उसका सिरा जब तोड़ देते हैं वो टूटा हुआ टुकडा वो गोलगोल होता है क्या जी नहीं धारदार होता है उसको उठा कर अपन टेबल पर लाकर रखते हैं क्या नहीं रखते उसका उपयोग कुछ और का के लिए होता है क्या होता है जब ठंके दिनों में पैर के नीचे का पोर्षिन रगड़ना होता है तो अपन्त पत्थर उठाके बाथरूम में लाके रखते हैं या सनांगर में रखते हैं रखते हैं नहीं है और पैरों में जब कड़े कड़े बहुती पैर कड़ा हो जाता है तो वो पोर्शन इस पत्थर से रगड़ा जाता है पत्थर के टुकड़े से क्यों वो इतना धारदार होता है इतना रफ होता है इतना खुर्दुरा होता है कि ह हमारे पैर को वो अच्छी तरह से घिस देता है लेकिन यही पत्थर जब नदी में आगे बढ़ता है और जब उसके साथ सेकड़ों पत्थर नदी के पानी के बहाव के कारण आगे बढ़ते हैं तो वो आपस में एक दूसरे के साथ रगड़ खाते हैं सेकड़ों किलोमीटर नदी हजारों किलोमीटर नदी जब उसमें यह पत्थर सुब शाम रगड़ते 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 जब आगे पीछे बढ़ते हैं क्या होता है आपस में रगड़ने के कारण उनका जो खुरदुरा सरफेस है वो स्मूथ होने लगता है वो चिकना होने लगता है उनके जो धारदार किनारे हैं किनारे की धार कम होने लगती है इवन शहर में यह देख सकते हैं यह सड़क बनाने के लिए जो पत्थर के पीसस जिसे जनरली मेटल कहा जाता है वो लाकर कहीं डाल देते हैं उसके उपर से गाड़ी आती हैं जाती हैं निकलती हैं कुछ समय के बाद वो चिकना होने लगता है आपस की रगड़ के कारेंड उसकी सतह चिकनी होने लगती है उसमें जो धार है वो हटने लगती है एक्जैक्ली इसी तरह से मेरे प्री भाई और बेहनों मैं और आप हमने प्रभु में एक नए जीवन तो पाया है लेकिन हम उस पत्थर के समान है जो चटान से तूट कर निकला है हाथ लगाओ तो हाथ कट जाएगा और यहाँ रगड़ दो तो चमड़ी निकल जाए ऐसे एक व्यक्ति को मतलब जो मृत्यू के अधीन है उस व्यक्ति को उठाकर उसको एक नए जीवन देकर उसके बाद उस व्यक्ति की रूप रेखा बदलना जरूरी है जब प्रभू के द्वारा हमें नए जीवन मिला उस नए जीवन को देने के बाद प्रभू हमको दस बीस पचास या असी साल या सौ साल इस पृत्वी पर इसलिए रखते हैं कि जिस तरह से चट्टान से तूटे हुए वे टुकडे एक दूसरे के साथ रगड़ खाकर मुझे और आपको मेरे मुक्ति पाने के बाद आपके मुक्ति पाने के बाद अगले दस बीस चालीस पचास या सी साल प्रभू हमको एक नया रूप दे रहे हैं एक नया रूप दे रहे हैं इसलिए यदि प्रभू को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन करने के बाद यदि आपके दोस्त, आपका उपहास करें, आपकी पत्नी यदि आपका विरोध करें, आपका पती यदि आपका विरोध करें, यदि आपके माबाप आपका विरोध करें, आपके दोस्त, आपका मजाक उड़ाएं, इन सब के पीछे कारण हैं, प्रभू ने ऐसा होने दिया है, क्य हम देखते हैं, जो लोग प्रभु से प्रेम करते हैं, उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई उत्पन करते हैं, क्या मतलब? मेरे और आपके जीवन में, जिस तरह से चटान से निकले हुए टुकडे मिलकर आपस में एक दूसरे को शेक देते हैं, एक मन भावना रूप देते है उसी तरह से आत्मिक जीवन में आने के बाद जीवन में तमाम तरह की समस्य आएंगी, तमाम तरह की परेशनी आएंगी, ये सब रभु ने मेरे और आपके जीवन में इसलिए होने दिया है, जिससे कि मेरे और आपके जीवन का रूप बदल जाए, दूसरे को नुकसान पह व्यक्ति से बदल कर हम एक ऐसे व्यक्ति बन जाएं जो दूसरे को ना केवल चोट से बचाव करते हैं बलकि उसको आनंद प्रदान करते हैं। मैंने कई बार देखा है कि जब बच्चे लोग पिक्निक पे जाते हैं तो यदि ऐसी नदी के किनारे वो चले जाते हैं जहां इस तरह के चिकने पत्थर गोल गोल पत्थर हैं बहुत सारे बच्चे इन पत्थरों को उठाकर अपने थेलों में डाल लेते हैं। मैंने देखा हैं। आना है उठा सकता है, तो मैंने तो बहुत सारे पत्थर अपने थेले में भर लिये थे, मेरी टीचर ने पूछा भी कि ए रे तेरा दिमांग खराब हो गये कि पत्थर, मैंने का कि टीचर जी मुझे उठा लेने दीजिए, टीचर अच्छी थी, उन्हें जिरोर ये कहा कि तेर इदर उदर रखा अभी पिछले हफते हम घर की सफाई कर रहे थे पुताई के लिए मेरी उमर 65 साल की हो गई है मतलब एक दादा की उमर हो गई है मतलब 5 साल पहले हम सठिया गए थे, 60 की हो गए थे अब तो 65 की हो गए है लेकिन इसके बावजूद मैंने बच्पन में जो पत्थर उठाए था उसमें से एक पत्थर अभी भी मेरे कलेक्शन में है उसको देख के मैंने सोचा रखू फेंकू रखू या फेंकू क्योंकि अब मेरी उमर इन चीजों के लिए खतम हो गए फिर मैंने सोचे चलो पड़े रहने दो जिन्दिगी पर अपना साती रहा अब उसको क्या फेंके क्यों वो पत्थर इतना आकरशक हो गया आज इसलिए आकरशक है कि बच्पन में उठा लाए थे बच्पन में क्यों आकरशक हो गया इसलिए कि वो चिकना है गोल है देखने में आकरशक है मैं और आप जब प्रभू को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन करते हैं उस समय हम आकरशक नहीं होते हैं उस समय हम प्रभू के बच्चे हो जाते हैं लेकिन जीवन में बहुत बदलावाना जरूरी है, इसलिए प्रभु का वचन ये याद दिलाता है कि हमारे जीवन में बहुत सारी बातें आने के लिए प्रभु अनमती देते हैं, एक दोस्त जो हमेशा गाली गलोच करता है, एक पत्नी जो हमेशा हमको पीडा देती है, जाली नहीं देता, मैं अब गुस्सा नहीं करता, पिताजी नाराज, मताजी नाराज, क्यों ये प्रभु इन चीजों को हुने देते हैं, इसलिए कि जो लोग प्रभु से प्रेम रखते हैं, उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई को उत्पन करती हैं, अर्थातुनी के बुलाए गए हैं, प्रभु ने मुझहर आपको बुलाया है, और यहां लिखा है कि जो प्रभु से प्रेम करते हैं, हम प्रभु से प्रेम करते हैं, इसलिए तो प्रभु को मुक्ति दाता के रुप में ग्रेंड किया, प्रभु से प्रेम करते हैं, इसलिए तो संधिया के समय बैट कर आपस में फालतू गपशप करने के बदले इस तरह की संगती में आए इस तरह के सत्संग में आए हम सब प्रभू से प्रेम करते हैं और इसलिए हम सब के जीवन में ये प्रशन बार बार आ सकता है कि प्रभू ये परेशानी क्यों वो परेशानी क्यों वो परेशानी क्यों और प्रभू मैं तो आपका बच्चा हूँ मेरी नौकरी में क्यों परेशानी आ रहे है मेरे प्रमोशन में क्यों परेशानी है ए प्रभू मैं तो सुबस से शाम महनत करता हूँ लेकिन मेरा मालिक कभी खुश नहीं होता है प्रभू मेरा मालिक खुश है तो मुनीम मेरी बुराई करता है मुनीम खुश है तो मेरे साथ ही मेरी बुराई करते है होता है क्या हम सब को अपने जीवन में इन बातों से होकर गुजरना पड़ता है तब ये प्रश्न हमारे मन में आता है प्रभू मैं तो आपका बच्चा हूँ इस संसार के स्रिष्टी करताने मुझे मुझे मुक्ति दी है प्रभू इसके बाद आप बचाव नहीं करेंगे क्या प्रभू बचाव करेंगे लेकिन उसके साथ साथ प्रभू का एक और उद्देश हमारे जीवन में है ये हमको समझना चाहिए उद्देश क्या है कि मुझे आपको रगड रगड कर एक नया शेप देना ये बात भी मैं याद दिलाना चाहता हूँ आज मैंने आपको उदाहरिंड दिया था नदी के पत्थरों का लेकिन सिर्फ नदी के पत्थर ही नहीं होते हैं आप जानते हैं क्या कि ना केवल नदी के पत्थर एक दूसरे से रगड खाते हैं बलकि मनश भी पत्थरों को काट कर उसको रगड ता है उसको शेप देता है, सुने हैं कि आपने कभी अरे ये जो आप केरल में कहीं भी चले जाएं तो जहां टैल्स बेचते हैं, वहाँ पर संग मरमर मार्बल के बड़े बड़े टुकडे नजर आते हैं ना के विल मार्बल ग्रैनेट के भी टुकडे नजर आते हैं उस टुकडे को उठा कर उसका सिरा देखें, वह चिकना होता है क्या? नहीं होता है, वो तो खुर्दिरा होता है लेकिन उसका ये सिरा, ये साइड एक दम से स्मूथ होता है हाथ रखो तो फिसल जाए, ऐसा कैसे होता है? इस ग्रैनेट को काटा जाता है, बाकाइदा बिजली की मशीनों से काटा जाता है संग मरमर को बिजली की मशीनों से काटा जाता है काटने के बाद विशेश प्रकार की मशीनों से उसको घिसा जाता है, पॉलिश किया जाता है पिछले दिनों मैं उसके एक वीडियो देख रहा था जहां मार्बल काटा जाता है वहां ऐसी भयानक आवाज होती है कि लोग ऐसे बड़े बड़े कान को कवर करने वाली चीज़ों को लगा कर वहां उसकी कटिंग करते हैं और यदि आप ना लगाए तो कुछ महिनों में आप बहरे हो जाएंगे तो इतना भयानक यातना उस पत्फर को देते हैं वो लोग जिससे कि इसको काटा जाए और फिर जहां उसको घिसते हैं वहां तो उससे भी भयानक है तो ना के वल प्रकृती में हम देखते हैं बलकि मनिश भी जब एक सामानी चीज को लेकर सुंदर और आकरशक बनाने की कोशिश करता है तो यंत्रों की सहायता से घिसना पड़ता है तो यदि एक छोटी सी चीज एक संग मरमर एक ग्रैने जो आज है और कल नहीं है उसको मनिश जब इस तरह से कड़ाई से घिसकर काटकर आकरती देता है तो मेरे और आपके स्रिष्टा जो मुझे और आपको शाश्वत दीवन प्रदान कर चुके हैं हमको अनंतकाल तक अपने साथ रखने के लिए आप जरा सोचे कितना अधिक हमको रगड़ेंगे कितना अधिक घिसेंगे कितनी अधिक काटपीट करेंगे यह है जो रोमिया आठ अठाइस में लिखा है मेरे बच्चे यह सब आएगा तुमारे जीवन में तुम घर जाओगे जब लोगों को बताओगे कि मैं तो प्रभू ये शुकानी आई हूँ तो कल तक जो लोग खुश थे वो नारा जो जाएंगे वो गाली गलोच करने लगेंगे पत्नी को जाके बताओ वो गाली गलोच पती को जाके बताओ वो गाली गलोच दोस्त वो लोग उपहास करेंगे लेकिन ये सारी बातें मिलकर हमको एक नया रूप देती है उसके लिए प्रभू ने रखा है और इसलिए प्रभू का वचन बताता है या कहता है कि हम जानते हैं कि सब बातें मिलकर भलाई ही को उत्पन करती है इस बात को समझने के लिए प्रभू आपकी मदद करें क्योंकि इस बात को समझेंगे तो हमारे लिए अच्छा है कई बार लोग चिडियों को पालने के लिए पकड़ लेते हैं कुछ चिडिये बड़े आराम से उस पिंजडे में रह जाती है इस बात को जानके कि संगर्ष करना बेकार है कुछ चिडिये क्या करती है इदर नोचा उदर नोचा इदर से निकलने की कोशिश इदर से निकलने की कोई चार-पांच घंटे के बाद उसका हाथ, मूँ, सब लहू-लुहान हो जाता है यही आत्मिक जीवन में प्रभू ने जो अलव किया है वो आपकी भलाई के लिए अलव किया है संगर्ष ना करें संगर्ष करके अपने जीवन को बरबाद ना करें प्रभू ने जो कुछ आपकी जीवन में होने के लिए अनुमती दी है, उसे होने दीजे प्रभु पर भरोसा रखे प्रभु पर आसरा रखे प्रभु की शक्ति का उप्योग कीजे, जिससे की ये चीजें प्रभु की इच्छा के अनसार आपको एक नया रूप दे सके क्लोसिंग में मैं फूर से इससे बात कीजिए हम आपको डीटेल में बताएंगे कि किस तरह से प्रभू इशु के द्वारा आप इस नई जीवन को पा सकते हैं। आज की सभा में प्रभू ने हमारी मदद की उसके लिए मैं प्रभू का शुक्र गुजार हूँ। आप सब लोगों ने बड़े ध्यान से प्रभू के वच्छन को सुना। उसके लिए मैं आपका शुक्र गुजार हूँ। प्रभू आप सब की मदद करे। जै मसीथी।